यूपी स्थानीय nikay chunav का ऐलान हो गया है। 4 मई को पहले और दूसरे चरण की वोटिंग 11 मई को होनी है, जबकि 13 मई को नतीजे आएंगे। दोस्तों, जब से तारीखों का ऐलान हुआ है तब से सभी दावेदार टिकट हासिल करने की कोशिश में जुटे हुए हैं। एक तरफ BJP में बड़े नेताओं के परिवार वालों को टिकट मिलने की उम्मीद की जा रही है, तो वहीं सपा में कोई ब्राह्मण चेहरा तलाश किया जा रहा है। भाजपा और सपा में किन नामों को टिकट मिलने की उम्मीद की जा रही है, चलिए बात करते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले बात करते हैं भाजपा की। इस लिस्ट में पहले नंबर पर नाम आता है संयुक्ता भाटिया का। लखनऊ की पहली मेयर का खिताब इनके नाम है। 2017 के चुनाव में संयुक्ता भाटिया ने सपा प्रत्याशी मीरा वर्धन को करीब 1,31,000 वोटों से हरा दिया था। दूसरा नाम है रेशु भाटिया का। रेशु BJP क्षेत्रीय महिला मोर्चा में कोषाध्यक्ष हैं। ये पार्टी में काफी एक्टिव हैं, साथ ही ये मौजूदा मेयर संयुक्ता भाटिया की बहू भी हैं। तीसरा नाम है मुलायम सिंह यादव की छोटी बहू अपर्णा यादव का। अपर्णा ने विधानसभा चुनाव से पहले BJP ज्वाइन की थी। चुनाव के दौरान ये महिला टीम में थी, लेकिन अब तक पार्टी में अपर्णा के पास कोई बड़ी जिम्मेदारी नहीं है। फिर आती हैं बिंदु बोरा। बिंदु सामाजिक कार्यक्रमों के साथ-साथ समाज सेवा में भी काफी एक्टिव रहती हैं। ये लखनऊ उत्तर से विधायक डॉक्टर नीरज बोरा की पत्नी है। इसके बाद नाम है बाबू बनारसी दास की बहू और पूर्व मेयर अखिलेश दास की पत्नी अलका दास का। राज्यसभा के लिए भी इनके नाम की पैरवी की जा रही है। छठे नंबर पर नाम है नम्रता पाठक। नम्रता डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक की पत्नी है। इनके पास BJP में कोई पद नहीं है, लेकिन पार्टी के अभियानों में काफी एक्टिव रहती हैं। सातवें नंबर पर डॉक्टर जयलक्ष्मी शर्मा के नाम की बात हो रही है। जयलक्ष्मी पूर्व deputy CM doctor Dinesh Sharma की पत्नी है। दिनेश शर्मा भी दो बार मेयर रह चुके हैं, अभी एमएलसी हैं। अब इनकी पत्नी भी मेयर पद के दावेदार के रूप में देखी जा रही है। और आठवें नंबर पर भाजपा से प्रोफेसर रंजना द्विवेदी का नाम भी चर्चा में है। रंजना द्विवेदी भरतखंडे यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं। लखनऊ से लेकर दिल्ली तक के कई बड़े नेताओं से पिछले महीने ये मुलाकात करती रही हैं, इसलिए अब इनके नाम की भी उम्मीद लगाई जा रही है। वहीं अब बात करते हैं Samajwadi Party की। दोस्तों, सपा में पूर्व मंत्री अभिषेक मिश्रा की पत्नी स्वाति मिश्रा का नाम लिस्ट की रेस में सबसे आगे चल रहा है। स्वाति मिश्रा को पूर्व सीएम akhilesh yadav का सबसे करीबी माना जाता है, इसीलिए उनको टिकट मिलने की सबसे ज्यादा उम्मीद लगाई जा रही है। दूसरे नंबर पर नाम है ज्योति शुक्ला का। ज्योति सपा के टिकट पर डालीगंज वार्ड से दो बार पार्षद रह चुकी हैं और साथ ही इनके पति मुकेश शुक्ला भी सपा से पार्षद रह चुके हैं। इसके बाद नाम आता है अल्पना वाजपेयी का। अल्पना लखनऊ विश्वविद्यालय छात्र संघ में उपाध्यक्ष रह चुकी हैं। चौथे नंबर पर नाम है किरण पांडे का। किरण सपा में नगर महिला सभा की अध्यक्ष रह चुकी हैं। इस लिस्ट में पांचवें नंबर पर नाम है मीरा वर्धन का।
मीरा 2017 में मेयर पद पर चुनाव लड़ चुकी हैं, तब मेयर चुनाव में दूसरे स्थान पर ये रही थी। पांचवें नंबर पर नाम आता है कांति सिंह का। कांति सपा के समर्थन से साल 2014 में एमएलसी का चुनाव भी जीत चुकी हैं। इसके बाद इस लिस्ट में नाम है श्वेता मनोचा का। श्वेता के पति पवन मनोचा सपा व्यापार सभा के उपाध्यक्ष रह चुके हैं। अब ये मेयर बनने की उम्मीद में लगी हुई है। दोस्तों, सपा ब्राह्मण चेहरों के साथ साथ मुस्लिम चेहरों पर भी विचार कर रही है। मुस्लिम चेहरों की बात करें तो मुनव्वर राना की बेटी सुमैया राना ने भी दावेदारी दी है। इसके अलावा सपा नेता नाहिद लारी खान भी मेयर का चुनाव लड़ने की इच्छा जता चुकी हैं। दोस्तों, ये सपा और भाजपा के उम्मीदवारों के कुछ नाम थे। हालांकि किस दल से किसे टिकट मिलेगा और कौन-कौन मैदान में उतरेगा ये तो नामांकन शुरू होने के बाद ही पता चल पाएगा। तब तक के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, यूपी की धुआंधार राजनीतिक खबरों के लिए Bharat ek soch को सब्सक्राइब जरूर करिए और बगल वाली घंटी जरूर दबाइए, क्योंकि अगर आप एक बार नोटिफिकेशन बेल दबा देंगे तो आपको हमारे नए वीडियो की सूचना बिल्कुल मुफ्त में मिल जाएगी और आप जब चाहे जानकारी से भरा वीडियो अपनी मर्जी के मुताबिक देख पाएंगे। चलते हैं, जय भीम, जय भारत।